देश में पिछले 24 घंटे में कोरोना वायरस संक्रमण के एक लाख सात हजार चार सौ चौहत्तर नए मामले दर्ज किए, जिसके बाद कोरोना के कुल मामलों की संख्या चार करोड़ इक्कीस लाख अठासी हजार एक सौ अड़तीस हो गई। वहीं कोरोना के सक्रिय मामलों की संख्या कम होकर बारह लाख पच्चीस हजार ग्यारह हो गई है। ये जानकारी केंद्रीय स्वास्थ्य मंत्रालय की ओर से आज सुबह दी गई। आपको बता दें कि पिछले 24 घंटे में आठ सौ पैंसठ मरीजों की कोरोना से मौत हो गई। देश में इस बीमारी के चलते जान गंवाने वालों की कुल संख्या अब पाँच लाख एक हजार नौ सौ उन्यासी हो गई है। मंत्रालय ने कहा कि कोरोना के कुल मामलों के मुकाबले सक्रिय मामले दो दशमलव नब्बे फीसदी है। कोरोना से ठीक होने की राष्ट्रीय दर अब बेहतर होकर पिचानवे दशमलव इक्यानवे फीसदी हो गई है। पिछले 24 घंटे में सक्रिय मामलों की संख्या में एक लाख छह हजार छह सौ सैंतीस की कमी आई। मंत्रालय ने कहा कि देश में कोरोना वायरस की दैनिक संक्रामकता दर सात दशमलव बयालीस फीसदी दर्ज की गई है, जबकि साप्ताहिक संक्रामकता दर दस दशमलव बीस फीसदी पर है। इसके साथ ही कोरोना के खिलाफ शुरू किए गए राष्ट्रव्यापी टीकाकरण अभियान के तहत अब तक एक सौ उनहत्तर करोड़ तिरालीस लाख बासठ हजार एक सौ बयासी खुराकें लगाई जा चुकी हैं। पिचानवे करोड़ छह लाख इक्यानवे हजार सात लोगों को टीके की पहली खुराक और बहत्तर करोड़ छियानवे लाख उन्नीस हजार चार सौ तिरपन लोगों को दोनों खुराकें लग चुकी हैं। इसके अलावा एक करोड़ चालीस लाख इक्यावन हजार सात सौ बाईस लोगों को टीके की एहतियाती या बूस्टर डोज दी जा चुकी है। वहीं आपको बता दें कि पिछले 24 घंटे में जान गंवाने वाले कोरोना संक्रमितों में से 444 मरीज केरल के, अड़सठ मरीज महाराष्ट्र के थे। महाराष्ट्र में अब तक कोरोना से एक लाख तिरालीस हजार आठ लोगों की मौत हो चुकी है। केरल में यह आंकड़ा बढ़कर सत्तावन हजार सात सौ चालीस पहुंच चुका है। इसके अलावा अगर कर्नाटक की बात करें तो कर्नाटक में उनतालीस हजार तीन सौ, तमिलनाडु में सैंतीस हजार सात सौ तैंतीस, दिल्ली में पच्चीस हजार नौ सौ उनहत्तर, उत्तर प्रदेश में ये संख्या मरने वालों की तेईस हजार तीन सौ तीन है। और पश्चिम बंगाल की अगर बात करें तो पश्चिम बंगाल में बीस हजार सात सौ उन्यासी मरीजों की कोरोना से जान जा चुकी है। अब हम बात करेंगे जनपद सहारनपुर की, तो आपको बता दें कि फिलहाल जनपद सहारनपुर में मिलने वाले संक्रमितों की संख्या में लगातार गिरावट देखी जा रही है। बीते 24 घंटे के दौरान जनपद में केवल 15 मरीजों में संक्रमण की पुष्टि हुई, जिसके बाद फिलहाल सक्रिय मामले एक बार फिर से घटकर दो उनतालीस पर है, जो कि एक राहत की खबर हम कह सकते हैं। लेकिन अभी भी कोरोना ख़त्म नहीं हुआ है, इसीलिए आप सभी को अभी भी सावधानी बरतनी है। कोरोना से बचाव हेतु वैक्सीनेशन के साथ साथ बूस्टर डोज अवश्य लगवानी है। आज के लिए इतना ही। एक बार फिर हाजिर होंगे LATESTNEWS अपडेट के साथ। तब तक के लिए वीडियो को लाइक करें, शेयर करें। अगर आप हमारे चैनल पर नए हैं तो सब्सक्राइब करने के साथ साथ बेल आइकन ज़रूर दबाइएगा।